दोस्तों नमस्कार, टॉप 50 स्टडी यूट्यूब चैनल में आप सभी का स्वागत है। और दोस्तों लेकर के आ गए हैं, बहुत मांग जिसकी हो रही थी समास का वीडियो। सब लोग बोल रहे थे कि सर हमें समास समझना है सरल भाषा में, तो आप निश्चिंत हो जाएं। यदि आज का आपने वीडियो पूरा देख लिया तो आपको आज के बाद कभी भी समास में गलती नहीं होगी। आप पूरे संस्कृत के समास हमेशा सही करके आएंगे। कई लोग सोचते हैं कि हमें हिंदी के समास आते हैं तो संस्कृत के बन जाएंगे, उनकी बहुत बड़ी गलत फहमी, गलत धारणा है, इसको आप भूल जाएं। संस्कृत के समास थोड़े अलग हैं। तो चलिए शुरुआत करते हैं समास की। और आपको बता दें कि संस्कृत की हम पूरी तैयारी आपको करा रहे हैं एक एक चीज़, तो आप चैनल को सब्सक्राइबर ना हो तो सब्सक्राइब जरूर कर लेना, क्योंकि कई लोगों के पास लिंक नहीं आ पाती, फिर मैसेज आते हैं सर हमें ये वीडियो ना मिला, तो इसलिए आप सब्सक्राइब कर लें, आपको अपने आप लिंक मिलती जाएगी। तो देखें अब समास पढ़ते हैं। समास का जो शाब्दिक अर्थ होता है वह होता है संक्षेप। ठीक है, समास का अर्थ क्या है? संक्षेप। तो यहाँ पर संक्षेप किया जाता है, ठीक है, समास में। अब देखें जहां पर, और एक और परिभाषा आती कि जहां पर दो शब्द आपस में मिलते हैं वहां पर क्या होता है? समास। संधि में क्या होता था? दो वर्ण आपस में मिलते थे, यहाँ दो शब्द मिलते हैं। चलिए, समासः पंचधा, मतलब समास पांच प्रकार के होते हैं। कौन कौन से? पूरे समास आज हम समझेंगे। पहला होता है केवल समास। पहला कौन सा है? केवल समास। दूसरा है अव्ययी भाव समास, तीसरा तत्पुरुष समास, चौथा द्वंद्व समास और पांचवा बहुव्रीहि समास। ये संस्कृत के समास हैं। ठीक है, अब एक एक पर हम चर्चा करते हैं, बड़ी सरल भाषा में आपको समझाएंगे, चिंता मत करिएगा, संस्कृत है, आपको आपकी भाषा में समझ में आएगा। देखें, पहला है केवल समास। केवल समास की परिभाषा क्या है? तो संस्कृत की परिभाषा है, हम हिंदी में भी बताएंगे। साचा विशेष संज्ञा विनिर्मुक्तः केवल समासा प्रथमः, मतलब वह समास जो विशेष संज्ञा से विनिर्मुक्ता मतलब रहित होता है वह केवल समास है। प्रथमा मतलब प्रथम समास है। देखिए क्या कह रहे हैं, वह समास विशेष संज्ञा से रहित केवल समास नामक प्रथम समास है। अर्थात जिस समास का कोई विशेष नाम नहीं रखा गया, विशेष संज्ञा मतलब, संज्ञा मतलब होता है नाम, आप जानते होंगे, तो विशेष कोई नाम नहीं है, उसे क्या कहते हैं? केवल समास कहते हैं। अब इसके गिने चुने उदाहरण जो पेपर में आते हैं वो यहाँ पर मेन मेन लिखे हैं। जैसे एक आता है भूतपूर्व, आपने देखा होगा कई संस्कृत के पेपर में पूछा गया, तो इसका समास विग्रह क्या हो जाएगा? पूर्वम भूतः। क्या हो जाएगा? पूर्वम भूतः, मतलब भूतपूर्व। ये याद करना पड़ेगा आपको, रटना पड़ेगा, इसके तो रटना ही पड़ेगा, और आगे के समासों के हम बता देंगे, इसके रट लो आप। अगला है बागर्था बिब, मतलब इसको आप तोड़ दो तो बागर्थौ इब, ठीक है, बागर्थौ इव। इस प्रकार से दो प्रश्न इसके ज्यादा पूछे जाते हैं, आप इन दोनों को रट लें। एक इसके उदाहरण है केवल समास के। अब देखें दूसरा जो समास है वह अव्ययी भाव समास है। एक एक चीज को अच्छे से समझना, वीडियो को कहीं भी स्किप नहीं करना जिससे आपका कुछ भी ना छूटे। ठीक है, तो अब देखें अव्ययी भाव समास है दूसरा। इसकी परिभाषा क्या है? प्रायेण पूर्व पदार्थ प्रधाना अव्ययी भाव समासः। मतलब जिस समास में पूर्व पद प्रधान होता है वह अव्ययी भाव समास है। ये परिभाषाएं पूछ लेते हैं, पूर्व पद प्रधान समास निम्न में से कौन सा है? पूर्व पद प्रधान समासा निम्नलिखितः अस्ति। अब चार ऑप्शन दे देंगे। तो अब देखें जिस प्रकार जिस समास का पूर्व पद अव्यय एवं प्रधान होता है, दो चीजें होना चाहिए। पूर्व मतलब पहला, तो जिसका पहला पद अव्यय भी हो और पहला पद क्या हो, प्रधान भी हो जिसमें, तथा समस्त पद अव्यय की भांति कार्य करता है, पूरा पद अव्यय की भांति कार्य करेगा, वहां पर क्या है, अव्ययी भाव समास है। अब इसको उदाहरण से समझें। देखो यहाँ समास पद लिखा है, ये समास विग्रह है, उसका अर्थ है। एक एक चीज समझना। जैसे यहाँ लिखा पहला यथाशक्ति। अब देखो इसमें क्या कहा, पूर्व पद अव्यय होता है, तो यथा, इसमें पहला पद क्या है, पहला पद है यथा, दूसरा क्या है शक्ति। ठीक है, तो यथा शक्ति, इसमें पहला पद क्या है यथा, यथा क्या है एक अव्यय है, यथा का अर्थ होता है जैसे, ठीक है, या अनुसार। तो इस प्रकार से, तो अब इसका जो संधि वीक्ष समास विग्रह करेंगे उसका क्या हो जाएगा, शक्तिम अनतिक्रम। याद कर लीजिएगा, यथाशक्ति का क्या हो जाएगा, शक्तिम अनतिक्रम। हम वही वाले संधि विच्छेद लाएंगे जो आपके पेपर में इसी में से आ जाएंगे। ठीक है, तो इसका अर्थ क्या हो जाएगा, शक्ति के अनुसार। अब देखें सबसे ज्यादा पूछा जाने वाला है प्रतिदिनम। आप देख लें पहला पद क्या है, अव्यय है प्रति। अब आगे लिखा है दिनम, और जब भी प्रति आ जाए जिसके साथ आए उसको डबल कर देना है। जैसे प्रतिदिनम है ना, तो दिनम के साथ आया तो दिनम दिनम प्रति, प्रतिदिन। ऐसे ही प्रत्यक्षम, इसका वैसे संधि विच्छेद करेंगे तो प्रतिधन अक्षम ही है, तो अक्षम के साथ आया प्रति, तो अक्षम अक्षम प्रति। ये प्रति की हमने आपको ट्रिक बता दी कि प्रति जहां पर भी आ जाए जिस शब्द के साथ है उसको डबल कर देना है, तो अक्षम प्रति मतलब आंखों के सामने इसका ही अर्थ हो जाएगा। समास है, समास पद है सा हरि, सहरि, सा मतलब होता है सादृश्य के भाव में, ठीक है, सदृश समान के, तो सा हरि का क्या हो जाएगा, हरे है सादृश्यम, मतलब हरि के सदृश समान, ठीक है, सा से क्या लेना है, सादृश्यम। अब देखें एक और बात आपको बता दें कि उप भी क्या है, अव्यय है, सा भी अव्यय है, तो प्रथम पद इसमें हर चीज क्या आ रहा है, अव्यय आ रहा है, तो आप समझ जाएंगे अव्ययी भाव समास है। ठीक है, कुछ उदाहरण देख लें, जरूरी है क्योंकि। उपगंगम, उपगंगम मतलब गंगाया समीपम, गंगाया समीपम मतलब गंगा के समीप। अधि हरि, अब अधि आ जाए तो हरऊ इति, ये क्या हो जाएगा? समास विग्रह हो जाएगा, हरऊ इति तो हरि में। अब ये सबसे ज्यादा पूछा गया निर्मक्षिकम, याद रखिएगा निह का अर्थ होता है अभाव में, तो मक्षिकाणाम अभावः, मक्षिकाणाम अभाव। आपको इन शब्दों के याद भी अव्यय के अर्थ याद कर लें, एक अलग से हम वीडियो आपको पढ़ा देंगे अव्यय का, जिससे आपको पता चल जाए किस अव्यय का क्या अर्थ है, तो आप क्या उसका विकसित अच्छे से कर सकते हैं, ठीक है। तो आप हमारे सब्सक्राइबर होंगे तो आपको नोटिफिकेशन अपने आप मिल जाएगा उसका जब वीडियो पढ़ाएंगे। तो मक्षिकाणाम अभाव मतलब मक्खियों का अभाव। आगे है अनु विष्णु, मतलब विष्णु पश्चात, अनु का अर्थ होता है पश्चात, पीछे, तो विष्णु के पीछे। आगे देखें आ हिमालयम, आ का अर्थ होता है पर्यंत तक, तक, तो हिमालयस पर्यंतम मतलब हिमालय के पीछे, ठीक है, पर्यंत पीछे, उसके मतलब पहली पहले। अतिहितम, अतिहितम हिमम, सॉरी अति हिमम तो हिमस अत्या मतलब हिम का अत्या मतलब नाश। इस प्रकार से हमने देखा कि जिसमें प्रथम पद क्या था, अव्यय था, और पूरे जो शब्द का ही प्रयोग हो रहा है वो किस रूप में हो रहा है, अव्यय रूप में हो रहा है। तो यहाँ पे प्रथम पद यहाँ पर अव्यय हो, प्रधान हो, वहां पर अव्ययी भाव समास आता है। एक विशेष नोट हमने आपके लिए लिखा है, आप याद रखिएगा। जैसे पंचगंगम और द्वियुमनम में नदी भी सूत्र से अव्ययी भाव समास होता है। कैसे होता है? क्योंकि यहाँ पर तो क्या पंच है पहला शब्द, ठीक है, और द्वि है पहला शब्द, अव्यय तो है नहीं, तो फिर भैया यहाँ पर ऐसा क्यों हो रहा है, सॉरी हाँ, तो फिर यहाँ पर ऐसा क्यों हो रहा है कि पंचगंगम और द्वियुमनम इसमें अव्ययी भाव समास क्यों है? क्योंकि पहला पद तो अव्यय दिख नहीं रहा, तो आप सीधे सीधे इसका लगा लेना कि नदी भी शब्द से मतलब नदियों के नाम के साथ, जैसे उपगंगम आया था ना ऐसे, तो उसमें क्या अव्ययी भाव समास होता है, ठीक है। पंचगंगम और द्वियुमनम ये क्या है, एक अपवाद कहलाता है। तो इस प्रकार से यहाँ पर इसमें भी अव्ययी भाव समास हो जाएगा इन दोनों में, याद रखिएगा। दो इसके मुख्य उदाहरण जो पेपर में पूछे जाते हैं, तो लोग कंफ्यूज हो जाते हैं कि पहला पद अव्यय तो दिख नहीं रहा, इसलिए आप चिंता मत करें, आप हमारे वीडियो को पूरा देख लेंगे, सारे समास क्लियर हो जाएंगे। तो पहला हमने पढ़ा केवल समास, क्योंकि उसका कोई नाम नहीं है, केवल ही है वह, पूर्वम भूता इत्यादि इसके उदाहरण है। दूसरा अव्ययी भाव, इसमें पहला पद अव्यय होता है। अब देखें तीसरा जो समास है तत्पुरुष समास, इसकी परिभाषा क्या है, प्रायेण उत्तर पद प्रधाना। अब मतलब पेपर में वो आपसे पूछेंगे ना तो इतनी परिभाषा दे देंगे, प्रायेण उत्तर पद प्रधान, समासः अस्ति, नीचे चार ऑप्शन देंगे तो आपको पहचानना है तत्पुरुषः समासः। मतलब प्रायः उत्तर पद प्रधान जहाँ पर हो वहाँ पर कौन सा समास होता है? तत्पुरुष समास होता है। ठीक है, यह समास प्रथमा के अतिरिक्त अन्य विभक्तियों में होता है। प्रथमा में के अतिरिक्त जो बाकी विभक्तियाँ हैं उसमें होता है, तथा इसके पूर्व पद में द्वितीया से सप्तमी तक विभक्तियाँ होती हैं। अब इसका भी पूर्व पद आपको क्या लगा लेना, पहला मतलब शब्द को अपन दो भागों में तोड़ रहे हैं ना, तो पहला जो भाग होगा वो पूर्व पद होगा। तो पूर्व पद में द्वितीया से लेकर के सप्तमी तक की कोई विभक्ति होगी। आपने विभक्ति इत्यादि के वीडियो ना पढ़े हो तो चैनल में जाके प्लेलिस्ट में जाएँ, संस्कृत भाषा में आप सारी विभक्तियाँ धातु रूप सब पढ़ सकते हैं। ठीक है, वीडियो डल चुके हैं। तो द्वितीया से सप्तमी तक विभक्ति होती है और उत्तर पद में प्रथमा विभक्ति होती है। उत्तर पद में कौन सी विभक्ति होती है? प्रथमा विभक्ति होती है तत्पुरुष समास में। एक और आपकी सहूलियत के लिए कर रहा है कि आप नीचे डिस्क्रिप्शन में देखेंगे ना तो आपको प्ले लिस्ट मिल जाएगी इसकी संस्कृत की, तो आप डायरेक्ट पहुँच जाएँगे। कई लोगों को नहीं मिल पाती, इसलिए ऐसा कर देंगे, हम डिस्क्रिप्शन में डाल देंगे। तो अब तत्पुरुष में हमने क्या समझा कि प्रथम पद में द्वितीया से लेकर सप्तमी विभक्ति होगी, ठीक है, उसमें उत्तर पद प्रधान होगा, वो प्रधान नहीं होगा। तो अब इसके आगे हम इसके उदाहरण पढ़ते हैं। देखिए, कृष्णाश्रितः, कृष्णम मतलब द्वितीय विभक्ति आ गई, श्रितः इसमें कौन सी द्वितीय विभक्ति है, ठीक है। वीडियो थोड़ा बड़ा हो सकता है, थोड़ा समय निकाली क्योंकि आपके ही नंबर आने वाले हैं, आपका फायदा होने वाला है। अश्वारूढ़, अश्वम आरूढ़, अश्वम द्वितीया, ठीक है, रामम पढ़ते ना, रामम ऐसे, अश्वम द्वितीय एक वचन, आरूढ़ द्वितीय विभक्ति। और देखें स्वर्ग गतः, स्वर्गम, स्वर्गम आना चाहिए, बिंदी दिखनी रही, गतः द्वितीय विभक्ति वाले हो गए, ठीक है। अब बाण हता, बाणेन हता मतलब बाण से हता मतलब मारा गया, ठीक है, तो इसमें तृतीया हो गई। नख भिन्ना, तो नखैर भिन्ना, नखई भिन्ना मतलब नख से भिन्न, ठीक है, तृतीया हो गई। हरित्राता, हरिणा त्राता, तृतीया विभक्ति हो गई, ठीक है। ये समास दिए हैं, ये उसकी विभक्ति दी है प्रथम और बाद में उसका शब्द दिया है, ठीक है। तो इसमें जो है द्वितीय, तृतीय, चतुर्थी, सप्तमी तक होगी, इसमें प्रथमा होगी, ठीक है। इससे हमें पहचानना है कि इसमें जैसे लाभ ज्ञानाय में चतुर्थी है ना, रामाय आता है तो ज्ञानाय चतुर्थी है, तो आप पहचान जाएँगे। अब जैसे मैं इसमें दिया है ज्ञान लोभा, तो आप इसको तोड़ लें, ज्ञान लोभ मतलब इसका अर्थ क्या निकलेगा, ज्ञान का लोभ या ज्ञान के लिए लोभ, तो ज्ञानाय ज्ञान के लिए मतलब कर्ता ने कर्म को करण से संप्रदान के लिए, तो ज्ञानाय मतलब चतुर्थी यहाँ पर आ जाएगी। यूपदारु, यूपाय दारू चतुर्थी, ये हम इसलिए बोल रहे हैं इनको सुन लेना क्योंकि यही शब्द हमने देखा है ज्यादातर पूछे जाते हैं जिसमें है। भूतबली, भूताय बलि चतुर्थी विभक्ति, ये हो गई पूरी। अब पंचमी के देखें कौन से उदाहरण आते हैं। चोर भयम, ये सबसे ज्यादा पूछा जाने वाला है, तो चोरात पंचमी भयम, भय के अर्थ में हमेशा पंचमी विभक्ति ही लगती है, याद रखिएगा। तो चोरात भयम।
पंचमी। और देखें, राजभयम ऐसी राज्ञा भयम पंचमी। वृक्ष पतितः वृक्षात पतितः पंचमी, जब किसी से अलग होने की बात हो, वृक्ष से अलग हो रहे पत्ते इसलिए। राजपुरुष ये भी सबसे ज्यादा पूछा जाने वाला, राज्ञः पुरुषः षष्ठी विभक्ति राज्ञः। नरपति नराणाम पति षष्ठी बहुवचन, ठीक है, षष्ठी क्या है। राजपुत्र राज्ञः पुत्रः षष्ठी विभक्ति। इसके ए, समास में आएगा तो ऐसा लिखा होगा, विग्रह पूछा जाएगा तो ऐसा, विग्रह दिया तो समास आपको ऐसा बनाना है। और पूछ लें कि कौन सी विभक्ति है, मान लो राज्ञः पुत्र दे दिया तो समझ जाना राज्ञा में षष्ठी है, ठीक है। अब देखें सबसे ज्यादा ये भी पूछा जाता है, अक्ष सौंडः अक्षेषु सप्तमी रामेशु, ठीक है, राम शब्द की याद कर लें। सौंडः मतलब सप्तमी, पुरुषोत्तमा पुरुषेषु उत्तमः सप्तमी विभक्ति। अध्ययन कुशला मतलब अध्ययन में कुशल, में मतलब सप्तमी, ठीक है, अध्ययने कुशला सप्तमी विभक्ति। इस प्रकार से आपको क्या देखना है तत्पुरुष में कि यहाँ प्रथमा द्वितीय तृतीय सॉरी द्वितीय से लेकर सप्तमी तक कोई विभक्ति होगी, आप वो देख लेना। दो शब्द को आपको तोड़ना है, अर्थ लगा लेंगे तो और अच्छे से आपको समझ में आ जाएगा। चलिए अब आगे हम पढ़ते हैं अगला जो समास है। अब तत्पुरुष के ही उसमें भेद आ जाते हैं। संस्कृत में बार बार बोलता जा रहा हूँ, हिंदी के बनते इससे ये मत सोच लेना संस्कृत के बन जाएंगे, गड़बड़ करके आओगे भाई। संस्कृत के अलग हैं, इसको समझना है। जिसने संस्कृत के अच्छे समझ लिए फिर उनको हिंदी के समझने में थोड़ी सी आसानी जरूर हो जाएगी, ठीक है। तो चलिए अब आगे हम बढ़ते हैं, तत्पुरुष समास के भेद पढ़ते हैं। इसमें पहला है उपपद तत्पुरुष, ठीक है, ये पूछ लेंगे, कोई उदाहरण दे देंगे, इसमें बोलेंगे कौन सा तत्पुरुष है। तो उपपद तत्पुरुष में क्या होता है, इसमें उत्तर पद में कोई क्रियावाचक शब्द, उत्तर पद तो रहेगा लेकिन क्रियावाचक शब्द हो जाएगा, इसलिए समास को उपपद कहते हैं। उपपद मतलब एक और पद जुड़ जाता है, क्रियावाचक शब्द। देखें जैसे उदाहरण है मर्मज्ञ, मतलब मर्मम जानती, जो मर्म को जानता है वो कौन कहलाता है, मर्मम, मर, मर्मज्ञ। दूसरा है चर्म करह, चर्मम करोति, ठीक है, जो चमड़े का काम करता है। कंबलदह कंबलम ददाति, कंबल को देने वाला। प्रभाकरः प्रभाम करोति, जो प्रभा करता है, प्रकाश करता है, प्रभाकरा। कुंभकारा कुंभम करोति, ठीक है, कुंभम करोति इति कुंभकारः, तो जो कुंभ को करता है, घड़े को बनाता है, ठीक है। तो इस प्रकार से आप लगा लेंगे कि जो जिसमें एक्सपर्ट होता है उसकी बात को लेकर के, मतलब ये कि यहाँ पर क्या हो गई, उपपद जुड़ गया, जानने वाला, करने वाला, देने वाला, इस प्रकार से क्या हो गया, क्रियावाचक उपपद है। करना क्या है क्रिया, देना क्या है क्रिया, तो एक क्रियावाचक उपपद उसमें जुड़ जाता है। अब आगे देखें नए तत्पुरुष, ये तो कई बार पूछा गया, हर पेपर में मैंने देखा एक आध उदाहरण आता है। इसके समझने के लिए हम समझते हैं नए तत्पुरुष क्या है। इसमें पूर्व पद में निषेधार्थक, निषेधार्थक शब्द कौन होते, आ, अन का प्रयोग होता है। कोई भी उदाहरण में शुरू में आ लगा हो, अन लगा हो, तो फिर हमें दिमाग लगाना है कि इसमें नए तत्पुरुष हो सकता है। जैसे आ ब्राह्मण, आ ब्राह्मण, तो ना ब्राह्मण है इति आ ब्राह्मण। अनस्वः आ लगा है ना, आ निषेधार्थक है, तो निषेध मतलब नए समास, नए तत्पुरुष समास, ठीक है, या नए समास भी लिख सकते हो, तत्पुरुष ना लिखे तो आप यही समझना। तो अनस्वः मतलब ना अस्वः इति अनस्वः। आगे देखें, प्रादि तत्पुरुष, जब तत्पुरुष के प्रथम शब्द कुप्रा आदि उपसर्ग अथवा गति संज्ञक होता है, कुप्रा आदि उपसर्ग लगे हों या फिर गति संज्ञक हो, तो वह प्रादि तत्पुरुष समास होता है। देखें कैसे, कुपुरुषः कुत्सित पुरुषः, मतलब कई बार ऐसा हो जाता कि कुपुरुषः दे दिया और उन्होंने उसमें क्या लिख दिया, ऑप्शन में तत्पुरुष लिख दिया, अव्ययी भाव आदि लिख दिए, प्रादि नहीं लिखा, तो वहां पे आपको तत्पुरुष ही लगाना है। जब प्रादि लिखा होगा तो फिर तत्पुरुष की जगह प्रादि लगाना है, ठीक है, इस प्रकार से। तो कुपुरुषः कुत्सित पुरुषः इति कुपुरुषः। प्राचार्यः वेरी वेरी आईएमपी, प्राचार्य सब याद रखिए, कई बार पूछा गया, तो प्रगतः आचार्यः इति प्राचार्यः, ठीक है। अब आगे देखते हैं तत्पुरुष के अन्य भेद। कर्मधारय समास याद रखिएगा तत्पुरुष का ही भेद है, और अभी एक और आएगा वो हम आगे बताएंगे, अभी से नहीं बता रहे, ठीक है। तो अब देखें कर्मधारय समास समझते हैं। तत्पुरुष भेद कर्मधारय, तत्पुरुष का भेद कर्मधारय समास है। इसमें क्या होता है आगे देखें। यदि दोस्तों आपको वास्तव में समझ में आ रहा है तो मेरा निवेदन है कि वीडियो को लाइक जरूर कर दें, लाइक पर क्लिक कर दें, और ये आपको जो लिंक जहां से भी मिली उसको आगे शेयर जरूर करें, जिससे और मित्र भी संस्कृत को पढ़ सकें। देखें, जब विशेषण और विशेष्य का परस्पर समास होता है, किसमें, विशेषण और विशेष्य का जब आपस में समास होता है तो उसे कर्मधारय समास कहते हैं। देखिए क्या है, जिस समास में एक पद दूसरे पद की विशेषता बतलाता है, एक पद है वो दूसरे पद की क्या करेगा, विशेषता बतलाएगा, दो शब्द होंगे तो वह कर्मधारय समास है। इसका भी उत्तर पद प्रधान है, इसमें भी उत्तर पद प्रधान है, लेकिन एक पद दूसरे पद की विशेषता बतलाएगा या फिर विशेषण विशेष भाव होगा, वो क्या कहलाता है वो देखें। जैसे नीलोत्पल, तो नील उत्पल दो शब्द हैं, ठीक है, तो नील मतलब नीला, ठीक है, उत्पलम, तो नीला है जो उत्पल कमल, तो उसको क्या कहेंगे, नीलोत्पल। अब आप समझ गए कि नीले से क्या उत्पल की विशेषता बतलाई जा रही है, ठीक है। तो विशेषण क्या है, नील, उत्पल क्या है, विशेष, ठीक है। विशेषण क्या है, नील, उत्पल क्या है, विशेष है। तो नील किस पद की विशेषता बतला रहा है, उत्पल की। तो अब इसका वीक्षित कैसे करेंगे, नीलम च तत् उत्पलम इति नीलोत्पलम। नीलोत्पल की क्या, नीलम च तत् उत्पलम। ये उदाहरण तो वास्तव में गजब है, याद रखिएगा, यही यही उदाहरण मैंने देखा पूछे जाते हैं। आगे देखें, वीर पुरुषः, वीरः च असौ पुरुषः इति वीर पुरुषः। अब देखें कृष्ण कृष्ण सर्पा, ये कई बार पूछा गया, कृष्णः च असौ सर्पः इति कृष्ण सर्पः। अब सीधी सीधी बात, कृष्ण सर्पा मतलब काला सांप, काला सर्प, तो कृष्ण मतलब काला हो गया विशेषण, और विशेषता किसकी बतला रहा है? सर्प की, ए, मतलब सांप की। वीर पुरुषा, तो पुरुष क्या हो गया? विशेष हो गया, और वह वीर है, ये उसकी विशेषता है, तो विशेषण विशेष भाव यहाँ पर आ रहा है, ठीक है। ऐसे या उपमान उपमेय भाव भी इसको कहते हैं, ठीक है। जैसे यहाँ पे कृष्ण सर्पा में उपमेय हो गया सर्प, उपमान हो गया कृष्ण, इस प्रकार से हम कर सकते हैं। जीर्ण तरी, जीर्णा चा असौ तरी, ठीक है। महात्मा, ये कई बार पूछा गया, महान चा असौ आत्मा मतलब महान है जो आत्मा, भाई कौन है? महात्मा है। घन श्यामः, घन श्यामः, ठीक है, तो घन इव श्यामा, इव मतलब समान। पुरुष व्याघ्रः, पुरुषः व्याघ्र, व्याघ्रः इव, तो आपने क्या समझा इसमें कि भैया जो पहला जो इसका समझ लें वो होगा वह विशेषता बतलाने वाला होगा, विशेषण होगा, बाद का शब्द विशेष्य होगा अधिकतर उदाहरणों में, और जहां पर उपमान उपमेय या विशेषण विशेष भाव आता है वहां पर कर्मधारय समास होता है, ठीक है। जो चीज आपको समझ में ना आए तो कमेंट में दोबारा पूछ सकते हैं। इस वीडियो को आप दो बार देख लेंगे एक बार से तो और अच्छे से क्लियर हो जाएगा। अब एक और भेद है किसका, तत्पुरुष ही का है, याद रखिएगा, दिगु समास। दिगु समास भी किसका भेद है? तत्पुरुष का। आगे देखें इसकी क्या परिभाषा है। संख्या पूर्वो दिगुहु, संख्या पूर्वो दिगु मतलब जिस समास के पूर्व में संख्या होती वह दिगु है, ठीक है। देखें जिस समास में पूर्व पद संख्यावाची, पूर्व पद कैसा होता है? संख्यावाची होता है, वह दिगु समास है। अब देखें उदाहरण, पंचगवम, पंच क्या है? पूर्व पद संख्यावाची, ठीक है, पंच ए भी है, त्रि, पंच, त्रि, कुछ भी हो, अष्ट, सत, कोई भी इसका होगा, पहला पद क्या होगा? संख्यावाची। लेकिन एक चीज हमें समझनी है, वो क्या? इसका समास विग्रह। देखिए समाहारे दिगु, एक और इसकी जो परिभाषा है क्या है? समाहारे दिगु, मतलब समाहार के अर्थ में दिगु समास होता है। और जैसे पंच गवम, अब समाहार लगाना है तो पंच में पंचानाम, क्योंकि पांच हैं, बहु है, बहुवचन है, तो पंचानाम क्या है? गाय हैं, तो गवाम। अब समाहार है यहाँ पर, पांच गायें जहां पर मिल जाए हो तो अपन क्या बोलेंगे उसको? पंचगवम बोलेंगे। तो पंचानाम गवानाम समाहारा इति पंचगवम। ऐसे ही देखें पंचपात्रम, सीधी बात, पंचानाम पात्राणाम समाहारा इति पंचपात्रम।
त्रिलोकी, त्रयाणाम लोकानाम समाहारा इति त्रिलोकी। पंचवटी सबसे ज्यादा पूछा जाता है, सीधी बात है बहुवचन में, क्योंकि दो से जब ज्यादा हो जाते हैं संस्कृत में बहुवचन होता है, सब हम पढ़ा चुके। पंचानाम बटानाम समाहारा, समाहार अर्थ में होता है तो आपको दिगु में समाहार सबके साथ लगाना है। आगे देखें त्रिभुवनम, त्रयाणाम भुवनानाम समाहारा। आगे अष्टाध्यायी, अष्टानाम अध्यानाम समाहारा, मतलब आठ अध्यायों का समाहार। अष्टाध्यायी किसकी रचना है? क्वेश्चन हम आपको दे रहे हैं, प्रश्न, जिसका उत्तर आपको कमेंट में बताना है और जरूर से बताना है दोस्तों। देखते हैं आपकी कितनी रुचि है, कितने लोग सही बताते। अष्टाध्यायी किसकी रचना है, उनका नाम आपको कमेंट में लिखना है। आगे देखें शताब्दी, शत मतलब होता है सौ, तो शतानाम आपदानाम समाहार। यदि आपको संस्कृत की गिनती ना बनती हो तो हम वीडियो डाल चुके हैं, आप वो देख लें। आप यूट्यूब पे सर्च करें टॉप फिफ्टी स्टडी, यूट्यूब पे लिखें तो हमारे वीडियो आपको क्रम से मिल जाएंगे। आगे देखें, इसमें भी एक नोट लिखा है कि नदी भी सूत्र से नदी वाची में समाहार अर्थ में दिगु ना होकर अव्ययी भाव समास होता है। जैसे वहां पर पढ़ा था ना पंचगंगम, तो यहाँ पे तो ऐसा आना चाहिए पंचानाम गंगा नाम समाहारा, तो यहाँ पर समाहार जब लिखा है तो फिर दिगु क्यों नहीं आया, वहां पे अव्ययी क्यों आया? क्योंकि गंगा नदी के अर्थ में है इसलिए। तो जब भी नदी के अर्थ में कोई होगा, भली उसमें पंच हो, तो भी हमें क्या लिखना है, समाहार अर्थ में ही क्यों ना हो, तो वहां पर अव्ययी भाव समास होगा, ना कि दिगु। ये याद रखिएगा। जैसे पंचगंगम का पंचानाम गंगानाम समाहारा, अब कोई बोले तो समाहार है भैया, तो हम तो सीधा दिगु लगाएंगे, नहीं पांच लिखा है तो दिगु लगा नहीं लगाएंगे, गंगा नदी के अर्थ में है तो नदी भी सूत्र से क्या हो जाएगा, अव्ययी भाव समास। दुयुमनम द्वयो, दुई में दुई वचन, द्वयो यमुनयो समाहारा, तो ये भी याद रखना है। दुई है तो इसमें भी दो वचन, इसमें भी दुई वचन, ठीक है, तो ये अव्ययी भाव समास हो गया। अब देखें बहुव्रीहि समास, बहुव्रीहि समास देखें, प्रायेण अन्य पद प्रधान बहुव्रीहि समासः, मतलब प्रायः अन्य पद प्रधान जो होता है वहां पर बहुव्रीहि समास होता है। देखें कैसे, जिस समास में दोनों पद प्रधान ना होकर अन्य पद, अन्य मतलब तीसरा, अन्य पद प्रधान होता है, मतलब दो यहाँ पे अभी तो एक इस तरफ आ रहा था प्लस के एक इस तरफ, लेकिन यहाँ पर ना इसकी प्रधानता होगी ना इसकी, कोई तीसरा अर्थ निकलेगा और वो प्रधान होगा, ठीक है। अर्थात दोनों पद मिलकर किसी अन्य की ओर संकेत करें वह बहुव्रीहि समास कहलाता है। उदाहरण से इसको आप और अच्छे से समझिए, देखिएगा भाई। तो एक और मेरा एक आपसे निवेदन था कि आप हमारे सब्सक्राइबर तो बन गए, लेकिन यदि बेल आइकन को दबा लेंगे तो वीडियो का आपको नोटिफिकेशन की तुरंत आइकन भी बच जाएगा। आपका ही इसमें बड़ा फायदा होने वाला है, क्योंकि कई मित्र हम देखते कमेंट में लिखते सर हमें इसकी लिंक बता दें, वीडियो कहाँ मिलेगा। अरे भाई सब्सक्राइब कर लो, टेंशन फ्री, आपके पास तुरंत जानकारी आएगी। आपको वीडियो अच्छा लगे जरूर देखें, ठीक है। देखें कंठे कालः, अरे बहुव्रीहि समास पढ़ रहे हैं, तो इसमें क्या अन्य पद प्रधान है? कंठ है काला, तो इसमें यस सहा या एन सहा अपन को सबके साथ लगा होगा। विग्रह में क्या लगा होगा? यस सहा या एन सहा, याद रखिएगा। ठीक है, तो अब देखें इसके उदाहरण को। कंठे काला, कंठे काला यस सा, उनको क्या बोलेंगे? कंठे काला बोलेंगे। जिनका कंठ, कंठे मतलब क्या? कंठ होता गला, ठीक है। प्राप्तोदका प्राप्तम उदकम येन सहा, मतलब जिसने उदक जल को प्राप्त कर लिया है वो प्राप्तोदका हो जाएगा। पीताम्बरा, पीला है अंबर जिसका, तो पीतम पीला, अंबरम मतलब वस्त्र, यस मतलब जिसका, सह मतलब वह, पीताम्बर है। पीले, पीला है अंबर जिसका, वह, सह मतलब वह, पीताम्बरा, ठीक है। चक्रपाणी, पाणी मतलब हाथ में है चक्र जिसके, तो चक्रम पाणौ यस्य सह इति चक्रपाणि बहुव्रीहि समासा। आगे और समझना है, अभी खत्म नहीं हो गया। लंबोदरा, लंबम उदरम यस्य सा, लंबा है उदर जिसका, लंबोदरा। अब यहाँ पे देखो तीसरा अर्थ निकल रहा कि नहीं, लंबोदरा गणेश जी को कहते हैं, चक्रपाणि कृष्ण जी को कहते हैं, पीताम्बर भी उनको कहते हैं, ठीक है। कंठे काला शिव जी, ऐसे नीलकंठा भी उन्हीं को, नीलम कंठम यस्य सा, नीला है कंठ जिसका। गदा पा, पाणी, गदा पाणु यस्य सा, गदा पाणी, जिनके पानी मतलब हाथ में गदा है। कौन है कमेंट में आप बता सकते हैं, सब जानते हैं। चंद्रचूड़ा, चंद्रा चूड़ा यस्य सा, जिसके चूड़ा पर क्या है, चंद्र है, ये भी सबने देखा है। चलिए आगे बढ़ते हैं। अब बहुव्रीहि के बाद हमें पढ़ना है द्वंद्व समास। अब इसके भी भेद हैं, इसको अच्छे से पढ़िएगा। द्वंद्व समास को देखें, आप वीडियो की चिंता मत करें, बड़ा होने दो, कोई दिक्कत नहीं, दो बार में देखना लेकिन पूरा देखना मेरा निवेदन। देखें द्वंद्व समास क्या है। प्रायेण उभय पद प्रधान, प्रायः मतलब जिसमें उभय पद प्रधान होता है वो द्वंद्व है। प्रायः दोनों पद प्रधान द्वंद्व समास में होते हैं। इस समास में आए हुए सभी पद समान विभक्ति वाले होते हैं। याद रखिएगा दोनों जो पद होंगे इस तरफ इस तरफ वो समान विभक्ति वाले होंगे। इसमें प्रत्येक शब्द के बाद विग्रह की अवस्था में चा अक्षर आता है और बीच में विग्रह करना है तो क्या चा लगा देते, लेकिन इसके भेद हैं वो समझना है। देखो द्वंद्व के दो भेद हैं क्योंकि भेद ही पूछता है। एक है इतरेतर द्वंद्व, इसमें समान विभक्ति वाले दो या दो से अधिक पदों का समास होता है। जैसे समान विभक्ति होगी ऐसे दो या दो से अधिक पदों का क्या हो जाएगा, समास हो जाएगा। देखें अर्थ धर्मौ, ठीक है, तो अर्था चा लगाना है बीच में, याद रखिएगा धर्मा चा, दो शब्द हैं दोनों के बीच में आप तो चा लगा दें विक्षित करके।
ईश कृष्णौ, ईसा च कृष्णा च, दोनों की प्रधानता है। राम लक्ष्मण सबसे ज्यादा पूछा जाने वाला, रामश्च लक्ष्मणश्च। अब कोई बोले ये यहाँ रामश्च सा क्यों लगा दिया, अरे तो ये चा आ रहा है ना, तो इनने विसर्ग का क्या कर दिया, सा कर दिया, तो उसको ऐसे लिख देते, कोई दिक्कत नहीं। रामश्च लक्ष्मणश्च मतलब रामश्च लक्ष्मण ही है, लेकिन संधि वो क्या कर दिया, संधि विच्छेद हो गया विसर्ग संधि से। और देखें दोनों पद प्रधान है यहाँ, राम की प्रधानता लक्ष्मण की भी, ठीक है, बराबर। सुख दुखे सुखम च दुखम च, फल मूल वृक्षा फलम च मूलम च वृक्ष च। याद रखिएगा कई तीन शब्द का आ जाता है, जैसे फल मूल वृक्ष आ जाएगा कोई दिक्कत नहीं, फलम च मूलम च वृक्ष च, सेम करना है आपको, कोई अलग नहीं है। अब देखें समाहार द्वंद्व, ठीक है, आगे और भी हम निरंतर ऐसे वीडियो आपके लिए संस्कृत के लेकर के ही आएंगे, कोई भी सब्जेक्ट नहीं छूटने वाला आपका, ठीक है। देखिए समाहार द्वंद्व, यह समास प्राणी वाद्य विशेष सेना के अंगवाची शब्दों के साथ होता है। कब होता है? प्राणी के साथ, वाद्य विशेष सेना के अंगवाची शब्दों के, जिसका आपस में स्वाभाविक विरोध होता है, उनके साथ भी यह समास होता है। आपस में मतलब स्वाभाविक विरोध हो, एक दूसरे के विपरीत हो, ठीक है। तो आगे देखें, पाणी पादम मतलब पाणी चे पादौ चे इति पाणी पादम। पूरे उदाहरण देखें, आगे और है अभी। रथिक रथिका <clears throat> कासवरोहम मतलब रथिका च अश्वरोही, ये सब युद्ध में होते हैं, रथिक अश्वरोही इत्यादि। भेरी पटहम भेरी च पठा च, अधि अहिन कुलम अहि च नकुल च इति अहि नकुलम। इस प्रकार से समाहार द्वंद्व हो गया। अब देखें तीसरा है जो वह है एक शेष द्वंद्व। कई लोग सोचें तो पहली बार सुना रहे भाई, सब पढ़ना है संस्कृत में। देखें जब समास में आए हुए शब्दों में एक शब्द शेष रह जाए किंतु वचन के द्वारा एक दूसरे शब्द का भी बोध कराता रहे, शब्द एक शेष रह जाए लेकिन वचन के द्वारा ऐसा लगे कि नहीं भैया एक और शब्द यहाँ पर है, तब शेष एक शेष द्वंद्व होता है। अब इसको उदाहरण से समझेंगे, आपको आसानी समझ में आ जाएगा। देखें बाल कहु, अब देखें शब्द तो एक है भैया, लेकिन आपको लग रहा है कि यहाँ पर दो का प्रतीक है, बाल को द्वितीय वचन है, तो क्या होगा, बालकः च बालकः च। पितरौ, ये सबसे ज्यादा पूछा जाने वाला, माता च पिता च, इसको क्या बोलते हैं, पितरौ, माता पिता, शॉर्ट में क्या बोल दिया, पितरौ। सब देख है लेकिन एक का और अन्य का भी बोध करा रहा है, तो माता च पिता च। आगे देखें श्वशुरहु, श्वश्रु च श्वशुरः च, शिवौ शिवश्च शिवश्च, हंसौ हंसी च हंसश्च, हंसी और हंस। तो एक शब्द दो का बोध करा रहा है, ठीक है दोस्तों। इसको आगे शेयर करें, लाइक जरूर कर दें, सब्सक्राइब ना हो तो सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को दबा लें, और अगले वीडियो में कुछ ऐसे ही हम संस्कृत का आपके लिए लेकर के आएंगे और बहुत अच्छे तरीके से तैयारी करके आपको सफलता दिलाएंगे। चलिए पुनः मुलाकात होगी। जय हिंद।